Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं शेखर, आगे हम एक और नई वीडियो लेकर। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से विज्ञप्ति या अधिसूचना दोस्तों आई हुई है। ये आई हुई है कनिष्ठ सहायक भर्ती को लेकर। आयोग द्वारा कनिष्ठ सहायक अमीन, भूमि अध्यापित निरीक्षक, सर्वे लेखपाल, रिकॉर्ड कीपर, कर संग्रहकर्ता व अन्य समान अर्हता के पदों पर अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन हेतु पूर्व में जारी विज्ञप्ति अधिसूचना पत्रांक संख्या इतना इतना दिनांक 27 मार्च 2023 के अनुसार दिनांक 3 मार्च से 25 मार्च 2023 तक अभिलेख सत्यापन की कार्रवाई की जा रही है। दोस्तों यहाँ पर 3 मार्च नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर होना चाहिए था 3 अप्रैल से 25 अप्रैल तक दोस्तों ये होने वाला है, क्योंकि अभी हो रहा है दोस्तों ये, क्योंकि यहाँ पर देखिए थोड़ा ये गलती हुई होगी आयोग की तरफ से लिखने में। तो ये 3 अप्रैल से 25 अप्रैल तक दोस्तों यहाँ पर ये अभिलेख सत्यापन अभी हो रहा है, अभी मेरा भी नहीं हुआ, होने वाला है। ये है कि अभ्यर्थियों द्वारा इस भर्ती परीक्षा में विभिन्न विभागों व पदों हेतु अपनी वरीयता हेतु स्वेच्छानुसार विकल्प अंकित भरवाए जा रहे हैं और इस प्रक्रिया में देखा गया है कि एक अभ्यर्थी के पदों की वरीयता हेतु विकल्प भरवाने में अधिक समय लग रहा है। अतः सभी उपस्थित अभ्यर्थियों की इस प्रक्रिया में अत्यधिक समय लगने से अव्यवस्था व कठिनाई भी हो रही है। अतः अभ्यर्थियों की सुविधा हेतु पदों की वरीयता हेतु विकल्पों को व्यवस्थित रूप से ऑनलाइन अंकित करवाने हेतु आयोग द्वारा अपनी अधिकृत वेबसाइट पर दोस्तों लिंक यहाँ पर यह है दिया गया है। अतः एतद द्वारा सभी अभ्यर्थियों को निम्नानुसार सूचित किया जाता है कि इस परीक्षा में अभिलेख सत्यापन हेतु स्वेच्छानुसार पदों की वरीयता हेतु विकल्प ऑनलाइन अंकित करना अनिवार्य है और दिनांक 5 एवं 6 अप्रैल 2023 को बुलाए गए अभ्यर्थियों के इनके विकल्पों को भरा जा चुका, जो पहले गए इनको भरा जा चुका है। अतिरिक्त सभी दिनांक 10 अप्रैल 2023 से 25 अप्रैल 2023, तो दिनांक 3 अप्रैल 2023 को बुलाए गए अभ्यर्थी भी तक आमंत्रित अभ्यर्थियों को अपनी स्वेच्छानुसार पदों की वरीयता हेतु ऑनलाइन विकल्प अंकित करना अनिवार्य है। ऑनलाइन विकल्प भरने हेतु यूजर आईडी, अभ्यर्थी का अनुक्रमांक एवं पासवर्ड जो है जन्मतिथि यहाँ पर ये, ये होगी। और ऑनलाइन भरे गए विकल्पों को सबमिट करने के बाद दो प्रतियों में प्रिंट निकालना है, एक का प्रति हस्ताक्षर सहित अपने अभिलेख सत्यापन की तिथि को आयोग में उपलब्ध कराना अनिवार्य होगा। और अभ्यर्थी यह भी ध्यान रखें कि जिनके द्वारा टंकण टाइपिंग परीक्षा में प्रतिभाग नहीं किया गया है अथवा अनर्ह हैं, वे अभ्यर्थी केवल नॉन टाइपिंग पदों के विकल्पों को ही भरें। और अतः उपयुक्तानुसार सभी अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि उक्त परीक्षा में विभाग एवं पदों की वरीयता हेतु विकल्पों को पूर्णतया समझने एवं विचार करने के बाद ही अपनी वरीयता अंकित करें। विकल्प एक बार सबमिट होने के बाद किसी भी दिशा में संशोधित किया जाना संभव नहीं होगा। 3 अप्रैल 2023 को आमंत्रित अभ्यर्थियों के उक्तानुसार भरे गए विकल्प पत्रों की एक प्रति दिनांक 25 अप्रैल 2023 से पूर्व आयोग कार्यालय में जमा करना अनिवार्य होगा। तो ये यहाँ पर बताया गया है। तो ये थी दोस्तों आज की जानकारी। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। यहाँ पर है कि दिनांक 3 अप्रैल को आमंत्रित अभ्यर्थियों के उक्तानुसार भरे गए विकल्पों की प्रति दिनांक 25 अप्रैल 2023 से पूर्व आयोग कार्यालय में इनको भी यहाँ पर जमा कराना होगा।